हेलो फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसका टॉपिक है Reading Skill से, और ये Reading Skill का Part-2 video है, यानी कि What is Reading Skill. इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि Reading Skill क्या है, रीडिंग इसके बारे में आप कैसे समझते हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसको हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम एक्सप्लेन करेंगे। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा देना चाहता हूं कि ये जो मेरा वीडियो का जो सीरीज है Reading Skill से रिलेटेड एक Soft Skills है, इसको मैं एक सीरीज में कवर कर रहा हूं और सारे बेसिक कंसेप्ट से लेकर एडवांस कंसेप्ट को डिस्कस कर रहा हूं। तो आइए इस जो प्रेजेंट वीडियो है इसमें हम बताते हैं कि Reading Skill क्या है। तो दोस्तों अगर हम Reading Skill को डिफाइन करें तो Reading Skill जो है इसका मतलब होता है enabling us to get a message. हम किसी मैसेज को जानने के लिए हमको इनेबल करता है, हमको ये लायक बनाता है कि हम किसी मैसेज को पढ़ सकें। उसके बाद अगर हम दूसरे तरह से बोले रिकॉग्नाइज द रिटन वर्ड्स, हम रिटन जो वर्ड्स हैं, सिंबल्स हैं, उसको समझने की शक्ति को क्या बोलते हैं, हम Reading Skill बोलते हैं, रीडिंग बोलते हैं। उस तरह से बोलते हैं अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग, मीनिंग भी हमको समझना होता है कि भाई क्यों लिखा है उसका क्या मतलब है, अगर हम इसको पढ़ के समझ रहे हैं that is the part of Reading Skill. और नहीं तो ग्रास्पिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम टेक्स्ट, ये जो चार पॉइंट्स है, enabling us to get message, recognising the written words, understanding the meaning and grasping information from text, these are called क्या, Reading Skill. अगर हम दूसरे तरीके से इसको समझें कि Reading Skill क्या है, तो Reading Skill जो है ये एक कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है और इसमें चार पहलू हैं, perception, thoughts, recognition and comprehension. ये चारों को मिलाने के बाद क्या होता है, रीडिंग बनता है। इसको हम बोलते हैं रीडिंग के लिए ऐसा नहीं है कि हम रीड कर लिए, रीड करने के चार पहलू हैं और इसके चार चीज़ें हैं जिनको ध्यान देना है और ये मिलकर हमारा रीडिंग बनाता है। वो क्या है, perception, thoughts, recognition and comprehension. तो परसेप्शन क्या, परसेप्शन की अगर हम बात करें तो way of regarding, understanding and interpreting something. जो किसी चीज़ को हम क्या इंटरप्रेट करें उसके बारे में हमारा क्या ख्याल आ रहा है, दैट इज कॉल्ड परसेप्शन। और उसका थॉट्स होता है, थॉट्स क्या है, इट इज एन आइडिया और ओपिनियन प्रोड्यूस्ड बाय थिंकिंग और अकरिंग सडनली इन माइंड। हमारे माइंड में जब कोई आइडिया आता है, कोई सोच आती है, वो भी जरूरी है रीडिंग के लिए। उसके बाद अगर हम बात करें वर्ड रिकॉग्निशन, वर्ड रिकॉग्निशन का मतलब क्या है, it refers to the process of perceiving how written symbols correspond to one's spoken language. हमारा जो लैंग्वेज लिखा गया है उसका सिंबल क्या है, किस भाषा में लिखा गया है, इसको समझना भी क्या है, बहुत ही ज़रूरी है रीडिंग के लिए। अगर हम नहीं समझेंगे, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत बहुत सारे ऐसे लिटरेचर्स होते हैं, उसके अलग अलग सिम्बॉल्स हैं, उसके अलग अलग अल्फ़ाबेट्स जिसको हम बोलते हैं, ये हैं, उनको हमको समझना पड़ता है। और लास्ट जो होता है comprehension, it is the process of making sense of word, sentence and connected text. अब मान लीजिए आप परसेप्शन, थॉट्स, वर्ड रिकॉग्निशन, ये सब के बाद अगर आप चीज़ों का मतलब नहीं निकाल पाए, उसको समझ नहीं पाए कि ये सब मिलकर क्या बता रहे हैं, क्या लिखा हुआ जो सेंटेंस है, जो टेक्स्ट है, वो क्या उसका मतलब है, ये हमको समझना पड़ता है। ये चारों पहलू को मिलाएं हम, perception, thoughts, word recognition and comprehension, ये मिलकर क्या बनता है, रीडिंग बनता है दोस्तों। इसलिए इसको बोलते हैं कि reading is a complex activity and a process. उसके बाद हम दूसरे तरीका से समझें Reading Skill को, तो Reading Skill को हम क्या बोलते हैं, reading equal to decoding and comprehension. Decoding का मतलब क्या आता है, डिकोडिंग का मतलब है it refers to the ability to translate letters into sounds and understanding what is written. जो लेटर्स है उसका साउंड के बारे में हम समझते हैं, फोनेटिक्स जिसको बोलते हैं, वो क्या आवाज़ कर रहा है और उसका सिंबल का मतलब क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, डिकोडिंग बोलते हैं। और कंप्रिहेंशन का मतलब क्या आता है, it refer to the process use to understand spoken language. Without language comprehension we won't understand what we read. ये हमें भाषा भी समझना है कि किस भाषा में लिखना, लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, और हम दोनों को मिला देते हैं तो ये बनता है हमारा रीडिंग, यानी कि reading is equal to decoding and comprehension. अब क्वेश्चन ये है कि अगर आपको फ्लुएंसी लाना है, आप एक फ्लुएंट रीडर हैं, फास्ट रीडर हैं, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, आपका डिकोडिंग और कंप्रहेंशन जो है दोनों स्ट्रांग होना चाहिए, दोनों अच्छे होना चाहिए, तभी आपका रीडिंग क्या होगा, इंप्रूव होगा। अगर फ्लुएंट रीडिंग करना है तो आपका कंप्रहेंशन भी हाई होना चाहिए, आपका डिकोडिंग भी हाई होना चाहिए, यानी कितनी जल्दी भाषा को आप समझते हैं, उसके साउंड का मतलब निकालते हैं और फिर उस लैंग्वेज में लिखा हुआ उस लैंग्वेज का मतलब क्या है ये समझ जाते हैं, जिसको कंप्रीहेंशन बोलते हैं, तब आपकी रीडिंग क्या हो जाती है, फ्लुएंट हो जाती है, आपकी रीडिंग फास्ट हो जाती है। उसके बाद अगर हम बात करें Reading Skill के पिरामिड के बारे में, अगर हम बात करें तो पिरामिड का मतलब क्या है, पहले आपको फंडामेंटल स्किल चाहिए जिसको बेसिक चीज बोलते हैं। उसके बाद का अंडरस्टैंडिंग फोनेटिक्स, आपको साउंड समझने आना चाहिए, भाई जो लेटर है, सेंटेंस है, उसका साउंड क्या है। उसके बाद आपको रीडिंग फ्लुएंसी, आपको ऑटोमेटिक डिकोडिंग विथ एक्सप्रेशन होना चाहिए। उसके बाद क्या होना चाहिए, कंप्रीहेंशन होना चाहिए। तो ये क्या है, हमारा Reading Skill पिरामिड है, जो कि fundamental skill, understanding phonetics, reading fluency, fluency and comprehension, ये हमारा एक चार जो स्टेज है जिसको हम बोलते हैं, एक first stage, second stage, third stage, fourth stage, ये हमारा रीडिंग का क्या है, स्टेजेज है। अगर फिर हम आपको Reading Skill लैडर की बात करें तो क्या होगा, identify an opinion from text, उसके बाद क्या होता है, explain what about, how and why का क्वेश्चन का आंसर मिलेगा आपको। एक्सप्लोर कीजिए, एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है, उसके क्या एक्सप्लेन करना चाहते हैं, उसके एनालाइज कीजिए meaning of words and phrase का मतलब क्या है, उसके एनालिसिस कीजिए, और लास्ट है इवेल्युएट कीजिए कि मेन आइडिया मीनिंग, जिसको हम कंप्रीहेंशन भी बोलते हैं, इसको समझिए कि सारे जो क्रक्स है ये सबका मिलकर क्या मीनिंग निकलता है, क्या अर्थ निकलता है, तब जाके आपका रीडिंग कंप्लीट होगा। इसी को हम बोलते हैं reading skill ladder. Pyramid ladder क्या स्टेजेज हैं, ये कैसे कैसे हमको प्रोसेस में आना है अपने रीडिंग के। उसके बाद अगर हम बात करें रीडिंग प्रोफिशिएंसी पिरामिड की बात करें तो क्या होता है, कॉग्निटिव स्किल आता है पहले, जिसमें phonological awareness, processing, attention, automaticity, memory, sequencing आ जाती हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो रीडिंग फ्लुएंसी में आपको क्या होता है, डिकोडिंग हो जाता है और कंप्रिहेंशन मिलाकर वो क्या बनता है, रीडिंग फ्लुएंसी कब होगी, जब दोनों हाई होंगे। उसके बाद का रीडिंग कंप्रहेंशन, ग्रामर वो क्या है, स्पेलिंग, सब हर लैंग्वेज का अपना ग्रामर है, व्याकरण है, उसका मतलब क्या होता है, वो क्या इंडिकेट करता है, क्या मतलब देता है, क्या मीनिंग देता है, उसको समझने के लिए हमको ग्रामर और वोकैब की जानकारी होनी चाहिए। और लास्ट होता है क्रिटिकल रीडिंग, यानी कि हमें फाइनल जो रीडिंग का जो ये पिरामिड है, प्रोफेंसी सेंसी का पिरामिड है, वो इस तरह से है। तो दोस्तों अब टाइम आ गया है इस वीडियो को हमको समराइज करने का। तो इस वीडियो में मैंने बताया कि Reading Skill क्या है, इसकी कैसे एक कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है, इसमें परसेप्शन, थॉट्स, कंप्रिहेंशन, बहुत सारे स्टेजेज हैं जब जाके कंप्लीट रीडिंग कंप्लीट होता है। उसका पिरामिड के बारे में मैं बताया, Reading Skill का पिरामिड क्या है, कैसे कैसे हमको स्टेजेज में आनी चाहिए। फिर हमने जो Reading Skill लैडर के बारे में बताया और फिर फाइनली बताया रीडिंग प्रोफिशिएंसी पिरामिड के बारे में मैंने डिस्कस किया। तो दोस्तों ये जो मेरा वीडियो था कंप्लीट था कि रीडिंग क्या है, Reading Skill क्या है, फ्लुएंसी कैसे लानी है, हमें किस पहलू पर ध्यान देना है और रीडिंग को कैसे इम्प्रूव करना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये जो मेरा videos है, जो Soft Skills यानी Reading Skill से रिलेटेड है, ये आपको कहीं ना कहीं आपके लर्निंग प्रोसेस में, आपको किसी भी पॉइंट को समझने में, आपके लाइफ के सक्सेस में ये महत्व प्रदान कर रहा है, नॉलेज दे रहा है, हेल्प कर रहा है। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी आपको डाउट है, चाहे कुछ क्वेश्चन है, तो कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं, जिस पर फिर हमसे डिस्कस करेंगे और कोई नया टॉपिक भी चाहते हैं तो डिस्कस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो हमारा सीरीज में वीडियो है इसको देखिए। इससे पहले मैंने कई सीरीज में वीडियो अपलोड किया, इमोशनल इंटेलिजेंस भी मैंने बनाया है, मैंने स्पीकिंग स्किल के बनाया है, मैंने Communication Skills पे बनाया है, उसको देखिए और अपने Communication Skills को और अपने Soft Skills को इम्प्रूव कीजिए दोस्तों। तो हम आपसे मिलते हैं फिर नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक दोस्तों आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति काम कीजिए ताकि आप अपने गोल को, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पा सके। Thank you दोस्तों, और मैं आशा करता हूं आपकी आपका आने वाला जो समय होगा आपके लिए बहुत ही लाभदायक और फायदेमंद होगा।